नमस्कार दोस्तों, अगर आपके भी घुटनों में दर्द रहता है, घुटनों में से कट कट की आवाज़ें आती हैं, आप अलग अलग दवाइयाँ और तेल प्रयोग करके त्रस्त हो चुके हैं कि आखिर में इस समस्या का निदान तो मिल ही नहीं रहा, तो आज का वीडियो है आपके लिए। दोस्तों, मेरा नाम है DrNamrata Srivastav और आज के इस बेहद महत्वपूर्ण वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर में ये हड्डियां जो कमज़ोर हो जाती हैं, इनसे जो दर्द की समस्या जाने का नाम नहीं लेती, उसके लिए होम्योपैथी में कौन-कौन सी सबसे अच्छी दवाइयां हैं जिनसे कि हम इस रोग से परमानेंटली छुटकारा पा सकते हैं। आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत यूनिक होने वाला है, आप प्लीज इसे पूरा देखें और मेरे साथ बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जॉइंट कंप्लेंट होना ये एक कुदरत की देन है। दरअसल हमारी हड्डियां बनी होती हैं कैल्शियम से, लेकिन जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है इन हड्डियों के बीच में मौजूद कैल्शियम घटने लगता है। ऐसा इसलिए क्योंकि हमारी उम्र जैसे जैसे बढ़ती है में कैल्शियम सोखने की जो क्षमता है वो कम होती चली जाती है। इसके अलावा विटामिन डी भी एक बहुत प्रमुख वजह है। दरअसल विटामिन डी एक ऐसा स्रोत होता है, माध्यम होता है, जिसकी वजह से हड्डियों के अंदर ये कैल्शियम पहुंचता है, यानी कि ये एक मीडियम होता है जिसकी प्रेजेंस में ये कैल्शियम हमारी हड्डियों के अंदर जाता है। जब अगर विटामिन डी की कमी है और आपके अंदर कैल्शियम मौजूद भी है तो ये अच्छी तरीके से अंदर नहीं जा पाता है। इसलिए विटामिन डी का भी सही क्वांटिटी में होना आपके शरीर के अंदर उतना ही ज़रूरी है। इसके अलावा अगर आप बहुत भारी भरकम काम करते हैं, वज़न उठाने वाली आपकी हैबिट्स हैं, या आप कुछ ऐसे एथलेटिक काम करते हैं, एथलीट हैं जिससे कि आपको बहुत भाग दौड़ रहती है, तो इससे भी जॉइंट्स में वेयर एंड टीयर होता है। वेयर एंड टीयर का मतलब ये होता है कि हमारे जॉइंट्स के बीच में जो मौजूद जो कार्टिलेजेस होते हैं वो धीरे-धीरे करके घिस जाते हैं। इसके अलावा इस जॉइंट को सपोर्ट करने वाली जो चीज़ें हैं जैसे कि टेंडन, बरसे और लिगामेंट, अगर इनमें कोई प्रॉब्लम है, इनमें कोई सूजन आ गई है या लिगामेंट टीयर हो गया है या फिर कोई मसल इंजरी हो गया है, तो भी बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपको जॉइंट से संबंधित दर्द होने लगता है। ऐसा अक्सर देखा गया है कि जो एथलीट्स होते हैं या जो खेलकूद में भाग लेते हैं, खास तौर से रनिंग में, वेट लिफ्टिंग में, तो उनके जॉइंट्स में कभी ना कभी पहले की जो इंजरी आती है, रिमोट इंजरी हो, एक्यूट इंजरी हो, तो जॉइंट्स पे असर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है।
कई बार ऐसा होता है कि अगर किसी नॉर्मल व्यक्ति को भी चोट लगती है और वो उसका प्रॉपर ढंग से इलाज नहीं करते हैं, दवा नहीं करते हैं, कुछ वर्षों बाद चल के भी आगे दर्द हो सकता है। तो ये थे कुछ प्रमुख कारण जिसकी वजह से हमें जॉइंट्स में दर्द होता है, उनमें सूजन आ जाती है, हड्डियों आपस में टकराने लगती हैं, कार्टिलेजेस घिस जाते हैं, जिससे कि क्रेपिटेशंस होती हैं, आवाज़ें आती हैं। तो आप ये सोचते हैं कि ये आवाज़ें जो हैं आखिर में बंद क्यों नहीं होती हैं, क्यों हमेशा इस तरह से जॉइंट्स में आवाज़ें आती रहती हैं? तो उसका यही कारण है कि आपके कार्टिलेजेस घिस रहे होते हैं। अब हम जान लेते हैं कि आखिर में हम क्या-क्या उपाय अपना सकते हैं, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर ध्यान देके हम शुरुआत से ही अपने जॉइंट्स को मजबूत रख सकते हैं, ताकि वृद्धावस्था में या जैसे-जैसे हमारी उम्र बढ़ती है हम अपने जॉइंट संबंधी कंप्लेंट्स से बच सकें। इसमें एक बहुत ज़रूरी चीज़ है कि आप प्रतिदिन दूध का सेवन ज़रूर करें। दरअसल दूध एक ऐसी चीज़ है जो कैल्शियम का सबसे आसान माध्यम है। आप कैल्शियम के लिए सबसे इजी स्रोत के बारे में अगर सोचें तो सबसे पहली चीज़ जो दिमाग में आती है वो है मिल्क, यानी दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें। सोचिए वो छोटा सा नवजात बच्चा जो कि केवल दूध के ऊपर छः महीने, नौ महीने, साल भर तक वो रह जाता है, क्योंकि दूध एक संपूर्ण आहार होता है और सबसे अच्छी मात्रा में इसके अंदर बहुत ही नेचुरल वे में कैल्शियम पाया जाता है। इसलिए अगर आपको कोई और क्रॉनिक कोई समस्या नहीं है, कोई कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड वगैरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो बहुत ही आसानी से आप आधे ग्लास से एक ग्लास दूध तक पर डे ले सकते हैं और अपनी डेली कैल्शियम की रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ ये है कि आप अपने जॉइंट्स की मोबिलिटी को बनाए रखने के लिए, उसकी स्ट्रेंथ को बनाए रखने के लिए शुरू से ही कुछ ना कुछ एक्सरसाइज ज़रूर करें। जैसे कि अपने जॉइंट्स की मोबिलिटी को बनाए रखने के लिए तो पहली चीज़ तो है वेट बहुत ज़्यादा ना उठाएं, बहुत ज़्यादा हैवी वेट लिफ्टिंग से बचें और हल्की फुल्की जो जॉइंट से संबंधित एक्सरसाइज हैं उनको ज़रूर करें। इससे वहाँ की मांसपेशियाँ मजबूत रहती हैं और धीरे-धीरे करके उनमें जो है लचीलापन जो है वो मेंटेन रहता है, जिससे कि काफ़ी समय तक आप जॉइंट संबंधी कंप्लेंट से बचे रहते हैं। तेल की मालिश करना अपने जॉइंट्स को मजबूत रखने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है। दरअसल तेल की मालिश करने से हमारे जॉइंट्स का सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है और इसके साथ ही साथ जॉइंट्स में एक लुब्रिकेशन मेंटेन रहता है। अगर हमारे जॉइंट्स में लुब्रिकेशन अगर अच्छा है, अगर साइनोवियल फ्लूइड हमारे जॉइंट्स के बीच में अच्छा है, तो हमें दर्द की समस्या और सूजन की समस्या काफ़ी समय तक नहीं होने पाती है।
इसके अलावा ये ज़रूरी है कि हम अपने बॉडी वेट को नियंत्रण में रखें। दरअसल जो लोग ओबीज होते हैं या जिन्हें मोटापे की समस्या है, उनके जॉइंट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा भार पड़ता है और धीरे-धीरे करके उनके जॉइंट्स या तो टेढ़े होने लगते हैं, डिफॉर्मेशन होने लगता है और जॉइंट्स में पेन भी रहने लगता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अपने बॉडी वेट को आप नियंत्रण में रखें। खासतौर से अगर आपको ये प्रॉब्लम हेरिडिटरी है, जॉइंट की प्रॉब्लम्स अगर हेरिडिटरी है, तो इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। इसके अलावा हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक है, ब्रोकली है, इनका भी सेवन आप ज़रूर करें, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि हमारे जॉइंट्स की मजबूती को और लचीलेपन को बनाए रखते हैं। तो दोस्तों अब चलिए बिना देरी के जान लेते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में, जो कि इन सभी समस्याओं के लिए, चाहे वो इंजरी से संबंधित हो, कोई चोट लगी हो, नई चोट हो, पुरानी चोट हो, या रोमैटिज्म से संबंधित हो, गठिया हो, गठियावात हो, या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस हो, ऑस्टियोपोरोसिस हो, इन सभी चीज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा होम्योपैथी में अच्छी मेडिसिन्स हैं जिनको कि सिम्टम्स के अकॉर्डिंग प्रयोग किया जाता है। दोस्तों वैसे तो होम्योपैथी में बहुत सारी मेडिसिन्स हैं इस प्रॉब्लम के लिए, लेकिन यहाँ कंफ्यूजन ज़्यादा ना हो, आप लोग कंफ्यूज ना हो जाएं, इसलिए कुछ ही दवाइयों के नाम बता रही हूँ जिनको कि सिम्टोमेटिक तरीके से आप ले सकते हैं। अगर उस दवा का सिम्टम आपको मिल रहा है तब उस दवा को आप दो से तीन हफ्ते तक प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ज़्यादा फायदा नहीं दिख रहा है, आपको लग रहा है कि नहीं मुझे इससे ज़्यादा बेनिफिट नहीं है, तो डेफिनेटली अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए कि हो सकता है कि उस दवा की जगह कोई और दवा आपको ज़्यादा सूट करे या फिर उस दवा को असिस्ट करने के लिए कुछ और दवाइयों की भी सहायता पड़ सकती है। तो इंजरी के केस के लिए हमारी सबसे पहली दवा है और वो है आर्निका। आर्निका मोंटाना इंजरी के लिए लगभग स्पेसिफिक मेडिसिन मानी जाती है होम्योपैथी में। आर्निका चोट के जितने भी केसेस हैं तो उसके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। आर्निका को आप किसी भी एक्यूट इंजरी में या रिमोट इंजरी यानी पुरानी कोई चोट हो, नई चोट हो, दोनों में दे सकते हैं। इसके पेशेंट को क्या डर लगता है कि उसकी चोट को कोई टच ना कर दे। जैसे पेशेंट का जो घुटना होगा या कहीं भी चोट लगी होगी तो वो सूजा हुआ होगा, दर्द से बेहाल होगा, लगातार दर्द बना रहेगा। ऐसा नहीं है कि दर्द हो रहा है बंद हो जाए, ऐसा नहीं होगा, लगातार वो सोरनेस बनी ही रहती है। वो डरा रहता है कि कहीं मेरे घुटने को कोई टच ना कर दे, डॉक्टर साहब ना टच कर दे, कोई आने जाने वाला टच नहीं करे, इसलिए वो एक तरफ जो है चुपचाप बैठा रहता है ताकि कोई हमारे घुटने को टच ना कर दे। तो इस तरीके का पेशेंट देखने को मिलता है आर्निका में। काफ़ी सेंसिटिव पेशेंट होता है, दर्द से बहुत बेहाल रहता है, सूजन रहती है और इसमें ब्लंट इंजरी होती है।
सेकेंड जो हमारी मेडिसिन है इंजरी के लिए, और वो है रूटा जी। रूटा जी भी स्पेसिफिक मेडिसिन मानी जाती है चोट के किसी भी तरीके की केस हो, चाहे वो लिगामेंट इंजरी हो या फिर टेंडिनाइटिस हो, सूजन के साथ इन्फ्लेमेशन हो, इसके अलावा जॉइंट में चोट लग जाए तो वहाँ पर रूटा जी का प्रयोग किया जाता है। सोरनेस यानी दुख, दुखता रहता है हमेशा, वो जॉइंट होगा वो दुखता रहेगा और पेशेंट को लगातार दर्द बने रहता है। कि ये दोनों मेडिसिन को अगर अगर हम इंजरी के केस में लेते हैं, खासतौर से मैं स्पोर्ट्स पर्सन के लिए भी ये कहना चाहूँगी, जो लोग एथलीट्स हैं उनको ये केस में ज़्यादा देखने को मिलता है, बच्चों में देखने को मिलता है कि बच्चे भाग दौड़ करते रहते हैं, अचानक खेलते खेलते गिर जाते हैं, उनके लिए भी ये मेडिसिन बहुत अच्छी है ताकि आगे चल के उनको किसी भी तरीके की जॉइंट संबंधी दिक्कत ना हो। छोटे बच्चों के लिए मैं कहना चाहूँगी कि उनको लिक्विड में दवाई देने से बचें, बल्कि उनको आप मीठी गोली में यानी 20 नंबर जो ग्लोब्यूल्स होती हैं उनमें आप थोड़ी सी दवा को डाल के सुबह दोपहर शाम करके देखिए और दीजिए और देखिए कितने मार्वलस रिजल्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। आ जाते हैं हम अपनी नेक्स्ट कैटेगरी में, और वो है रूमेटिज्म यानी गठिया से संबंधित दवाइयों के बारे में। गठिया चाहे वो संधिवात हो या नॉर्मल गठिया हो, इन सभी के लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं। यहाँ मुख्यतः मैं केवल तीन दवाइयों के नाम बता रही हूँ जो कि आप सिम्टम के अकॉर्डिंग प्रयोग कर सकते हैं। याद रखिएगा, इसके अलावा भी बहुत सारी दवाइयाँ हैं, लेकिन ये सारे सिम्टम्स ज़्यादातर लोगों में देखने के लिए मिलते हैं, इसलिए इन दवाइयों का नाम बताया जा रहा है। रस्टॉक्स नाम से जो दवा है इसकी 200 पोटेंसी में आप प्रयोग कर सकते हैं। ये उन लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद होती है जिनको दर्द चलने से आराम रहता है और वो अगर बैठे हैं, बैठकर अगर तुरंत उठते हैं तो उनका दर्द बहुत तेज बढ़ जाता है। फॉर एग्जाम्पल, पेशेंट अगर रात में सोया है तो उसे कोई दर्द नहीं है, जैसे ही वो बिस्तर से उठ के खड़ा हुआ और चलना शुरू किया, दर्द से पीड़ा से बैठ जाता है। फिर धीरे धीरे करके अपने दर्द में ही वो चलना शुरू करता है। 15 से 20 मिनट से आधे घंटे होने तक जैसे ही वो चलना शुरू करेगा, चलते चलते जब उसके जोड़ में गर्माहट आ जाएगी तो उसका दर्द कम हो जाएगा। यह है रस्टॉक्स की खासियत। यहाँ पे 200 पोटेंसी में अगर दो बूंद करके एक चम्मच पानी में लिया जाए तो पेशेंट को काफ़ी आराम मिलता है। इसी के ठीक ऑपोजिट मेडिसिन है Bryonia 200। Bryonia 200 का जो पेशेंट होता है उसके जोड़ों में दर्द होती है, स्टिफनेस बहुत होती है, जकड़न होती है, लाल हो जाता है और चुभन जैसा, सुई चुभने जैसा दर्द होता है। पेशेंट जो होता है जब वो रेस्ट में है तो उसको आराम है और जब वो चल रहा है तो उसकी दिक्कत बढ़ जाती है। यानी कि एक तरफ बैठे रहना, शांति से बैठे रहना उसको ज़्यादा पसंद होता है क्योंकि उसके दर्द में राहत रहती है। जहां उसने चलना शुरू किया वैसे उसका दर्द बढ़ते ही चला जाता है। इसलिए रस्टॉक्स और ब्रायोनिया है तो दोनों ऑपोजिट, लेकिन काम करती हैं बहुत ही ज़्यादा सटीक।
हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है Colchicum. Colchicum एक ऐसी दवा है जिस किसी को पेट संबंधी बीमारियां हो, पेट में प्रॉब्लम रहती हो, लिवर की खराबी हो, डाइजेशन पुअर है, पेट अच्छे से साफ नहीं होता, कॉन्स्टिपेशन है, डायरिया है और धीरे धीरे करके उसको गठिया हो जाए, यानी शुरुआत पेट से हुई थी लेकिन पेट की बीमारियां चलते चलते घुटना पकड़ लिया। अब घुटने में दर्द है, सूजन है, यूरिक एसिड की प्रॉब्लम बढ़ गई है, तो इस तरीके के केस में Colchicum बहुत अच्छा काम करेगी। Colchicum को भी 200 पोटेंसी में दो बूंद करके सुबह शाम लिया जा सकता है। इन दवाइयों की गोलियां भी बहुत फ़ायदा करती हैं। अगर ये गोलियों में भी हैं तो इन्हें चार चार गोली करके सुबह शाम लिया जा सकता है। दोस्तों, अगर इनमें से कोई सिम्टम आपको दिख रहा है तो इन दवाइयों को प्रयोग करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन इस बात का आप ज़रूर ख्याल रखिए कि अगर किसी मेडिसिन से आपको फ़ायदा दिख रहा है तो इनको दो से तीन हफ्ते प्रयोग करने में कोई बुराई नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है कि दो हफ्ते तीन हफ्ते हो गए लेकिन आराम नहीं मिल रहा है, तो उस केस में आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए कि हो सकता है कि उस दवाई के साथ कुछ असिस्टिंग मेडिसिन की ज़रूरत हो या कुछ सिम्टम ऐसा हो जो आप पकड़ ना पा रहे हो और डॉक्टर के अनुभव का आपको ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का जॉइंट्स पे बेस्ड वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा, आपने आज कुछ नया सीखा होगा और अगर वीडियो के इस पड़ाव तक आप मेरे साथ बने हैं तो वीडियो निश्चित रूप से आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मेरे यूट्यूब पे की विकास यात्रा में आप मेरे सहभागी बने, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी आपसे ऐसे ही कुछ काम की जानकारी लेकर, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।